नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel knowledge OTT में। सर्वप्रथम आप सभी को पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं एवं बधाई। भारत की आज़ादी के चौहत्तर वर्ष पूरे हो गए हैं। इन चौहत्तर वर्ष में भारत की क्या उपलब्धियां, समस्याएं एवं भावी संभावनाएं हैं, आज की इस वीडियो में हम उन्हीं पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक कन्फ्यूजन दूर कर देना चाहूँगा कि कई लोग कहते हैं कि ये पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस है, कुछ लोगों का मानना है कि चौहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस है। इसकी जो कन्फ्यूजन है, इस कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए मैं आपके समक्ष एक वेबसाइट लेकर आया हूँ जिसका नाम है यू आर गेटिंग ओल्ड. जी हाँ, आप इस वेबसाइट को विजिट कीजिए। इसमें आप अपनी डेट ऑफ बर्थ भी चेक कर सकते हैं। इसमें आपको यहाँ पर सबसे पहले आपको डेट लिखना है, फिर मंथ लिखना है, फिर ईयर लिखना है। तो यहाँ पर जाकर आप इसे आसानी से सर्च कर सकते हैं। चलते हैं, हम जानते हैं कि आखिरकार क्या 15 अगस्त को केवल भारत ही आज़ाद हुआ या फिर विश्व के अन्य भी देश आज़ाद हुए। तो विश्व के अन्य भी देश आज़ाद हुए। जैसा कि आप देख रहे हैं, जो सबसे पहली आज़ादी है वो साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया की है, जो कि जापान से आज़ाद हुए थे 15 अगस्त 1945 को। जी हाँ, आप देख सकते हैं। और जो दूसरा देश कह सकते हैं कि एक दो देश हो गए, साउथ कोरिया, नॉर्थ कोरिया, और तीसरा देश है कांगो। कांगो भी आज़ाद हुआ था 1960 में फ्रांस से। और जो चौथा देश है वो है बहरीन। बहरीन आज़ाद हुआ था ब्रिटेन से 1971 में। और एक और देश लिंगटेस्टीन, जी हाँ, आप इसे शायद नहीं जानते होंगे, ये अठारह में जर्मनी से आज़ाद हुआ था। तो चलिए हम चलते हैं, देखते हैं आखिरकार इन पचहत्तर वर्ष में भारत की क्या उपलब्धियां रही हैं। जो भारत की सबसे पहली उपलब्धि है वो एग्रीकल्चर सेक्टर में मानी जाती है। जी हाँ, बता दें ये कहीं ना कहीं जो देश की 16 प्रतिशत जीडीपी में सहयोग करता है। तो एग्रीकल्चर कहीं ना कहीं कई लोगों का कह सकते हैं कि हाफ ऑफ इंडियंस के कह सकते हैं कि जो जीविका है उसे चलाने में सक्षम है। बता दें कोरोना काल में भी केवल यही एक ऐसा सेक्टर था जो पॉजिटिव में था। जी हाँ, बता दें कहीं ना कहीं जो पहले था कि हम एक देश से डर जाते थे इसलिए क्योंकि हमें खाद्य आपूर्ति नहीं हो सकती थी, लेकिन आज हम इस स्थिति में पहुंच गए हैं कि हम दूसरे को भी एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो आप देख लीजिए कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनमें हम वर्ल्ड में ट्रेंड कर रहे हैं। आप देख लीजिए जैसे कि मिल्क है, मिल्क में पूरे विश्व की जो रैंकिंग है उसमें से हम फर्स्ट हैं, बनाना प्रोडक्शन में फर्स्ट हैं, पेडी राइस में हम देख लीजिए सेकंड है, काउ मिल्क, वीट, इस तरीके के कई सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं या फिर कमोडिटी हैं जो केवल इंडिया में है और कि इंडिया में बहुत बड़ी मात्रा में है। आपको बता दें जो राइस और वीट है यह भी कहीं ना कहीं बहुत बड़ी मात्रा में इंडिया में है, जिसकी वजह से इंडिया में जो कह सकते हैं कि खाद्य आपूर्ति है वो कभी भी बाधित नहीं होती है।
तो अब हम देखते हैं कि आखिरकार इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में भारत ने क्या विकास किया है। बता दें जिस देश का इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत नहीं होता है वो देश कभी भी उन्नति नहीं कर सकता है। तो आप देख सकते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में भारत में काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हुआ है। आप देख सकते हैं पावर सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हुआ है। उसके बाद रिन्यूएबल एनर्जी में भी, रोड्स एंड ब्रिज में भी काफ़ी ज़्यादा कर सकते हैं विकास हो रहा है। तो आप देख लीजिए कि साल दर साल जो इंडिया का कह सकते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट है वो बढ़ता जा रहा है। तो चलते हैं नेक्स्ट पर। आप देख सकते हैं कि इस टेक्नोलॉजी का है। टेक्नोलॉजी में आप देख सकते हैं कि third most investment destination for technology transaction in the world. तो कह सकते हैं जो भारत है वो थर्ड मोस्ट अट्रैक्टिव इन्वेस्टमेंट क्षेत्र माना जाता है टेक्नोलॉजी के मामले में। One of the top ranking countries in the field of basic research. Basic research के मामले में जो इंडिया है वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर है, आप देख सकते हैं। और जो स्पेस एक्सप्लोरेशन है उसमें जो फाइव नेशन के अंदर आती है, आपको बता दें जो मंगलयान है, चंद्रयान यन है, वन है या फिर चंद्रयान टू कह सकते हैं, इसने भी काफ़ी ज़्यादा सफलता प्राप्त की है। तो कह सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं टेक्नोलॉजी के मामले में हम तेज़ हैं। जो आखिरी है आप देख सकते हैं कि टॉप एक्सपोर्टर ऑफ आईसीटी, जी हाँ बता दें आईटी सेक्टर के मामले में हम विश्व में सबसे टॉप पर हैं। बता दें जो केपीओ हैं या फिर बीपीओ हैं, ये कह सकते हैं कि भारत में काफ़ी ज़्यादा सफल हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सस्ते लेबर काफ़ी ज़्यादा हैं। जो नेक्स्ट आप देख सकते हैं इंडियन आर्मी, इस पर किसे फ़ख्र नहीं होता है, सबको फ़ख्र होता है। क्यों? क्योंकि हमारे पास आज बहुत अथाह कह सकते हैं बड़ी इंडियन आर्मी है, जिसकी वजह से हम घर में बैठे-बैठे हमेशा अपने को सुरक्षित महसूस महसूस करते हैं। हमारी एयरफोर्स काफ़ी ज़्यादा आगे है, हमारी नौसेना और हमारी थल सेना, ये तीनों सेनाएँ हमारे देश को लगातार सुरक्षा प्रोवाइड करती हैं, जिसकी वजह से हम घर में सांस ले पाते हैं। तो इंडियन आर्मी को एक बार फिर से तहे दिल से धन्यवाद। जो नेक्स्ट है वो है इकोनॉमी। बता दें कि अगर इकोनॉमी किसी देश की ठीक नहीं है तो वो उस देश की जो स्थिति है वो बिल्कुल ठीक नहीं है। तो आप देख लीजिए कि इंडिया की इकोनॉमी कैसी है। सबसे पहले जो इंडियन इकोनॉमी है वो एक कह सकते हैं मिक्स्ड इकोनॉमी है। तो आप देख लीजिए the Indian middle class is bigger than US middle class. जी हाँ, इंडिया में जो मिडिल क्लास है वो यूएस के मिडिल क्लास से भी ज़्यादा है। तो आप देख लीजिए कि half of worker rely on agriculture, ज़्यादा से ज़्यादा जो इंडिया के वर्कर हैं वो एग्रीकल्चर पर अभी भी रिलाई कर, करते हैं। तो आप देख लीजिए it is an attractive country for outsourcing such as call centre. Call centre के मामले में जो कह सकते हैं इंडिया है वो काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ चुका है। Bollywood contribution billion to India GDP. बता दें कि यहाँ पर कह सकते हैं अनइंटरप्टेड जो फिल्म है वो बन सकती हैं, यहाँ पर कई सारी फिल्में बन सकती हैं। कई देश हैं जहाँ पर एक गिनती होती है कि इससे ज़्यादा फिल्म नहीं बन सकती हैं एक साल में, लेकिन इंडिया में ऐसी कोई बात नहीं है, जिसकी वजह से बहुत सारा कह सकते हैं कि इंडियन जीडीपी में सहयोग मिलता है। और जो cost of living is lower than in US, जी हाँ कॉस्ट ऑफ लिविंग जो है वो यूएस के कंपैरिजन में कह सकते हैं कम है। यहाँ पर हम ज़्यादा आसानी से ज़्यादा सस्ते में रह सकते हैं। आप देख सकते हैं कि एक सेक्टर वाइज आप देख सकते हैं जो एग्रीकल्चर है वो पहले काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं कि सपोर्ट करता था इंडियन इकोनॉमी के, लेकिन साथ जो समय के साथ साथ एग्रीकल्चर पर हम लोग कम कह सकते हैं डिपेंड होते गए। जो हमारा सबसे ज़्यादा सेक्टर बढ़ा है वो है सर्विस सेक्टर। हालांकि हमें इंडस्ट्री सेक्टर को भी बूस्ट करना होगा। और जो नेक्स्ट है कंट्रीब्यूशन टू जीडीपी ग्रोथ, आप देख सकते हैं कि जीडीपी ग्रोथ में किस किसके द्वारा कितना ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किया गया है। नेक्स्ट आप देख सकते हैं कि एक स्नैपशॉट किया गया है। आप देख सकते हैं करंट अकाउंट बैलेंस, तो हमारे पास करंट अकाउंट बैलेंस है जहां पर उन्नीस सौ इक्यानबे में हमें कोई भी कह सकते हैं कि देश या फिर कोई भी बड़ी संस्था कर्ज देने के मामले में चूकती थी, वहीं पर आज हमारे पास जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है वो काफ़ी ज़्यादा है। हम विश्व के पाँच देशों में हैं जिसके पास सबसे ज़्यादा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है। एग्रीकल्चर मामले में हम कह सकते हैं कि बहुत बड़े एक्सपोर्टर हैं पूरे विश्व के। जो इंडस्ट्रियल ग्रोथ है वो काफ़ी ज़्यादा हुई है। तो फिलहाल सर्विस सेक्टर आप देख सकते हैं, इन्फ्लेशन, हालांकि समस्या यही है कि इन्फ्लेशन भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है। जो डेफिसिट है, फिजिकल डेफिसिट, वो भी कम किया गया है। और एजुकेशन आप देख सकते हैं कि एजुकेशन के मामले में जो इंडिया की स्थिति है काफ़ी सुधरी है, पहले कम थी, अब करीब एट्टी परसेंट के होने की संभावना है। तो आप देख लीजिए कि जो सबसे ज़्यादा कह सकते हैं कि देश में इंटरेस्टेड हैं वो आर्ट साइज में इंटरेस्टेड हैं। तो चलते हैं, देखते हैं, आप इस देख इसमें देख लीजिए कि कितने कह सकते हैं किस देश के कितने परसेंट लोग जो शिक्षा है वहाँ पर इन्वॉल्व होते हैं। आप देख सकते हैं। अब देखेंगे फेलियर्स ऑफ इंडिया, आखिरकार इंडिया किन किन मामलों में फेल हुआ है। जो सबसे बड़ी इंडिया का फेलियर है वो है अनएम्प्लॉयमेंट। बता दें इन अनएम्प्लॉयमेंट के मामले में हालांकि हमने काफ़ी ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट दिया है, लेकिन हमने उतना एम्प्लॉयमेंट नहीं दे पाया है जिसकी वजह से हमारे जो देश अभी सही से बैठ सकें, क्योंकि जो इंडिया में अनएम्प्लॉयमेंट की स्थिति है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। आप देख लीजिए कि जो अभी भी अनएम्प्लॉयमेंट काफ़ी तेज़ है। इवन कि जो कोरोना है, कोरोना के बाद जो अनएम्प्लॉयमेंट या फिर अंडर एम्प्लॉयमेंट जैसी समस्याएं और भी ज़्यादा बढ़ गई हैं। जो नेक्स्ट है वो है पावर्टी। जी हाँ, अगर एम्प्लॉयमेंट होगा तो जाहिर सी बात है पॉवर्टी नहीं होगी। हालांकि जब हमारे यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट ही नहीं है तो पॉवर्टी होगी ही होगी। हालांकि जो पॉवर्टी हम काफ़ी हद तक कम कर लाए हैं, लेकिन फिर भी अभी जो पॉवर्टी है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो हमें पॉवर्टी पर ध्यान देने की ज़रूरत है। आप देख लीजिए कि पॉवर्टी अभी भी ट्वेंटी सिक्स परसेंट के आसपास है। और उसके बाद जो नेक्स्ट कह सकते हैं कि इंडिया के लिए एक बहुत बड़ा थ्रेट है वो है टेररिज्म। हालांकि टेररिज्म बहुत कम हो गया है, जो आतंकी कह सकते हैं हमले वगैरह हैं इंडिया में काफ़ी कम हो गए हैं। छब्बीस ग्यारह जैसे मुंबई में अटैक हुआ था, इस तरीके की जो संभावना है कम है, लेकिन फिर भी अभी आपको मालूम होगा कि पुलवामा में अटैक हुआ, बेलगाम में अटैक हुआ, इस तरीके से कई सारी ऐसी जगहें हैं जहां पर अभी भी जो आतंकी संगठन है इंडिया को निशाना बना रहे हैं, विशेष कर जो पाकिस्तान की तरफ से जो इंडिया को लगातार टारगेट बनाया जा रहा है। नेक्स्ट आप जो इंडिया की कह सकते हैं कि ख़राब स्थिति देख सकते हैं वो है पॉपुलेशन के मामले में। आप देख लीजिए जो पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन के जो इंडिया की पॉपुलेशन है वो लगातार बढ़ती जा रही है। अभी 1.3 बिलियन है, 130 करोड़। माना जाता है कि आने वाले सा, साल में हम चीन को पिछाड़ कर दुनिया के सबसे नंबर वन कह सकते हैं कि जो पॉपुलेशन के मामले में पहुंच सकते हैं। जो नेक्स्ट आप देख सकते हैं कि क्रॉप प्रोडक्शन एंड पॉपुलेशन, तो पॉपुलेशन हालांकि ज़्यादा स्पीड से बढ़ रही है, आप देख सकते हैं जो क्रॉप प्रोडक्शन है थोड़ा सा कम है। जो नेक्स्ट आप देख सकते हैं इनइक्वलिटी, इनइक्वलिटी भारत में काफ़ी ज़्यादा है, चाहे वो इनकम के मामले में हो, चाहे वो जेंडर के मामले में हो, चाहे जिस मामले में है। तो आप देख लीजिए कि इनइक्वलिटी इंडिया के अंदर काफ़ी ज़्यादा है। जो नेक्स्ट आप देख सकते हैं जेंडर इक्वलिटी, ये जो रिपोर्ट है एक विशेषकर हमने कह सकते हैं कि जेंडर इक्वलिटी इंडेक्स आया है 2021 से, तो उसी पर उसी के रिपोर्ट का है। तो आप देख लीजिए कि इंडिया की जो स्थिति है वो 140 है, तो कह सकते हैं कि इंडिया की स्थिति काफ़ी ख़राब है। स्कोर भी आप देख लीजिए 0.625% है। और ये कहीं ना कहीं कुछ स्कोर कार्ड हैं, आप देख लीजिए कि इंडिया की स्थिति किस क्षेत्र में कितनी है। जो कह सकते हैं कि अब फ्यूचर प्रोस्पेक्टस पर आते हैं कि आखिरकार इंडिया का भविष्य क्या है या इंडिया इन फ्यूचर क्या कह सकते हैं कि पाना चाहता है। सबसे पहला है नो पॉवर्टी। जी हाँ, इंडिया लगातार प्रयास कर रहा है कि जितनी भी पॉवर्टी है देश की वो हटा दिया जाए। दूसरी नंबर जीरो हंगर, जो देश की भूखमरी है उसे पूरी तरीके से हटा दिया जाए। तीसरा गुड हेल्थ एंड वेलबींग, बता दें कोरोना की वजह से देश को काफ़ी बड़ा घाटा हुआ है, जिसकी वजह से लगातार प्रयास किया जा रहा है कि, कि देश में हेल्थ सेक्टर को इम्प्रूव किया जाए, क्वालिटी एजुकेशन, एजुकेशन को बढ़ावा दिया जाए, जेंडर इनइक्वलिटी जो है उसे हटाया जाए और जेंडर इक्वलिटी लाया जाए, और जो क्लीन वाटर है उसे ज़्यादा पहुंचाया जाए। Affordable and clean clean energy बता दें जो रिन्यूएबल एनर्जी है, जैसे कह सकते हैं कि सोलर प्लांट वगैरह, इसको बढ़, इसको बढ़ाने की बात कही जा रही है। Decent work and economic growth, economic growth पर भी बात हो रही है। जो नौवां है आप देख सकते हैं इंडस्ट्रियल इनोवेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर, तो इसको भी लगातार बढ़ाने की बात हो रही है। जो दसवां है वो देख लीजिए कि रिड्यूस्ड इनइक्वलिटी, इनइक्वलिटी के मामले में कह सकते हैं जो कि इनकम इनइक्वलिटी की बात कही जा रही है, इनकम इनइक्वलिटी को घटाया जाना चाहिए। सस्टेनेबल सिटीज़ एंड कम्युनिटीज़, तो लगातार कह सकते हैं स्मार्ट सिटीज़ वगैरह बनाए जा रहे हैं। बारहवां रिस्पॉन्सिबल कंजप्शन एंड प्रोडक्शन, जो कह सकते हैं कि देश में ये इंडस्ट्रियल चीज़ है उसे बढ़ाएं ताकि जो प्रोडक्शन है और कंजप्शन बढ़ सके। क्लाइमेट एक्शन, ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ा मुद्दा होता जा रहा है किस क्योंकि इसकी वजह से कई सारी कह सकते हैं समस्याएं देखने को मिलती हैं, तो इस पर एक्शन लेने की बात कही जा रही है। चौदहवां आप देख सकते हैं कि लाइफ बिलो वाटर, जो एक्वेटिक एनिमल हैं उन्हें भी कह सकते हैं कि उनके लिए भी कदम उठाए जाने चाहिए। लाइफ ऑन लैंड, जो लैंड की लाइफ है कह सकते हैं जो पशु पक्षियाँ लगातार नष्ट होते जा रहे हैं, इन पर ध्यान देने की बात कही जा रही है। सोलहवां आप देख रहे हैं Peace, justice and strong institution, जो कह सकते हैं न्यायपालिका व्यवस्था है भारत की, उस पर हालांकि सभी लोगों को विश्वास है, लेकिन फिर भी इसे कहीं ना कहीं और ज़्यादा बूस्ट किए जाने की संभावना है। तो कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि ये हमारे कुछ भविष्य में टारगेट हैं। तो देखते हैं कि आखिरकार जो ये हमारा चैनल है इसमें कौन-कौन मेंबर है। जो सबसे पहले मेंबर है आप देख लीजिए वो हैं आदर्श त्रिवेदी, ये जाने माने कवि हैं, तो आपको आशा है कि इनसे पढ़कर बहुत अच्छा लगेगा। जो नेक्स्ट है वो है आकाश कुमार, ये साइंस के बहुत ही अच्छे आपको जो टॉपिक्स हैं वो प्रोवाइड करेंगे। अंकुल, ये खेल जो जगत है उसके बहुत बड़े माहिर हैं। शुभम भाई बॉलीवुड के स्टार हैं। और उत्कर्ष रावत ये जो टॉपिक है करंट अफेयर से उन, उनको देंगे। और मैं आशीष कुमार आपको न्यूज़ प्रोवाइड करूंगा। तो फ़िलहाल जो यह हमारा वीडियो है यहीं पर समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा देखिए और लाइक कीजिए। अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।